Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhaakad Khabar के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. उत्तर प्रदेश के दो जिलों की दो तस्वीरें आपके सामने रखना चाहता हूं। मुझे लगता है भोंपू मीडिया इस अंदाज में आपके सामने रखेगा नहीं है, क्योंकि उसके पत्रकार जो हैं, जैसा मैं कहता हूं, अब वो फिलहाल चाटुकार दलाल दलाली छोड़कर अपने दंगाई भी साथ में बन चुके हैं। पहली तस्वीर आपके सामने सीधे रख रहा हूं मुजफ्फरनगर से। ये वही मुजफ्फरनगर है जिसे 2013 में दंगों के नाम पे जला दिया गया और जो यहाँ पे जाट मुस्लिम गठजोड़ हुआ करता था सदियों से, और उसके नेता हुआ करते थे चौधरी चरण सिंह, बाद में उनके बेटे चौधरी अजीत सिंह, उसको तार तार कर दिया गया, उस गंगा जमुनी तहजीब को तार तार कर दिया गया। लेकिन पांच साल बाद लोगों को समझ में आया और कैराना चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हराकर यहां पर बने जाट मुस्लिम गठजोड़ ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि कोई ताकतें कितना भी नफरतें फैला लें, समाज नफरतों को स्वीकार नहीं करता है। समाज उस वक्त ज़रूर रो में बह जाता है, उसे मालूम नहीं होता है, उसके सामने ऐसी बातें कर दी जाती हैं, उसे ऐसा लगता है कि यही सब कुछ मान सम्मान मान मर्यादा बन गया है, लेकिन बाद में जब उसे एहसास होता है तो नफरत करने वालों को उठा के फेंक देता है। वो सब उन्होंने किया है। उसी मुजफ्फरनगर से खबर आ रही है। वहां की नगर पालिका की बोर्ड मीटिंग चल रही थी सभागार के अंदर। चेयरमैन वहां की अंजू अग्रवाल मौजूद थी, एडीएम प्रशासन खुद मौजूद थे। अचानक बताया जाता है, आरोप है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद जो rss का छात्र विंग है, जो बीजेपी को सीधा सपोर्ट करता है, उसके लिए बना है, उसके नेता निकल निकल के भाजपा में बैठे हुए हैं, अरुण जेटली उसी का प्रोडक्ट है, पत्रकार रजत शर्मा भी एबीवीपी का ही प्रोडक्ट है, जिन्हें आप देखते होंगे आपकी अदालत में। तो बहुत सारे लोग निकल के वहां तक पहुंचते हैं, जाते हैं आगे बढ़ के, तो ये एबीवीपी वाले लोग उस सभागार में पहुंच जाते हैं, चालीस पचास की तादाद में लोग बताए जाते हैं। अंजू अग्रवाल जो वहां पे बैठी हैं चेयरमैन और एडीएम प्रशासन जो बैठे हैं, उनके साथ बदतमीजी शुरू कर देते हैं। बदतमीजी जब शुरू कर देते हैं तो उसके बाद होता यह है कि हंगामा बढ़ जाता है, तो सभासद लोग जो हैं वो इनको जमकर पीट देते हैं। मुजफ्फरनगर के अंदर जो सभासद लोग हैं वो देखते हैं भाई जब हमारी चेयरमैन के साथ, अधिकारी के साथ इस तरीके से मारपीट हो रही है, तो वो इनको जमकर वहां पिटाई इनकी कर देते हैं। तो उसके बाद ये लोग पहुंचते हैं पुलिस के पास। अब पुलिस तो महाराज की है और एबीवीपी संगठन में आपको बता ही चुका हूं किसका, तो महाराज की पुलिस जो है वो एफआईआर इनकी तरफ से दर्ज कर लेती है और दर्ज करने के बाद कार्रवाई की बात करती है। जांच की जा रही है। तीन मुस्लिम सभासदों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है, जिसमें से एक का नाम आबिद, एक का नाम दिलशाद और तीसरे का नाम अभी जानकारी में नहीं है। तीनों मुस्लिम विधायक हैं, उन सभासद हैं सॉरी, उनके खिलाफ ये एफआईआर दर्ज करा दी गई है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। लेकिन आप देखिए जो मैं बताना चाह रहा हूं कि वहां सभासदों ने कूट डाला बढ़िया करके। अब दूसरी तस्वीर आपको दिखाता हूं आगरा की। आगरा के अंदर नगर निगम है, वहां पर बजरंग दल के बहुत सारे नेता पहुंच जाते हैं और वहां के कर्मचारी और अधिकारियों के साथ में अभद्रता बदतमीजी करना शुरू कर देते हैं। वो तस्वीरें आपके सामने आ चुकी होंगी, एक बार फिर से आपके सामने रख रहा हूं। वहां के जो कर्मचारी हैं वो बजरंग दल के नेताओं को दौड़ा दौड़ा कर पीटते हैं। आप वो तस्वीर देख लीजिए।
दौड़ा दौड़ा के पीटते ही नहीं है, उसके बाद एमजी रोड पे जाम लगा देते हैं, एफआईआर दर्ज करा देते हैं और प्रेशर में आई पुलिस को, क्योंकि जब एकता दिखाई देती है ना, ये दबे कुचले लोग जब एक हो जाते हैं तो वो बड़े बड़ों की हवा निकल जाती है, तो उनको तीन बजरंग दल के नेताओं को जेल भी भेज दिया जाता है। तो ये दो तस्वीरें आ रही हैं मुजफ्फरनगर से और दूसरी तस्वीरें आगरा से। मुजफ्फरनगर में एबीवीपी के कार्यकर्ताओं को धुना गया है सभासदों द्वारा, कर्मचारियों द्वारा, नगर पालिका के बताते हैं। और आगरा के अंदर जो पीटा गया है वो वहां के कर्मचारियों द्वारा बजरंग दल के लोगों को पीटा गया है और उनकी सिट्टी पिट्टी गुम कर दी गई है, उनको जेल भेज दिया गया है। तो लोग इन नफरत फैलाने वाले लोगों को, आतंक फैलाने वाले लोगों को, डर फैलाने वाले लोगों को बख्शने के मूड में नहीं है। वो भी इसी अंदाज में इनका जवाब दे रहे हैं, पर ये होना नहीं चाहिए, क्योंकि हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं और हमारे यहाँ कानून का राज है और कानून के राज के मुताबिक अगर कोई आदमी गलत कर रहा है तो उसके खिलाफ उस तरीके से कार्रवाई कानून के तहत की जानी चाहिए। अगर हर आदमी ही हाथ में कानून ले लेगा, चाहे वो सभासद हों चाहे वो कर्मचारी हों, तो ये ठीक नहीं होगा। हम देश को किस ओर ले जाएंगे? क्या देश के अंदर अशांति नहीं फैल जाएगी? पर इस अशांति के लिए क्या वो लोग जिम्मेदार नहीं हैं जो आजकल सत्ता में बैठे हैं? कोई कहता है छप्पन इंच का सीना लेके बैठा है और कोई कहता है गोली मार दीजिए, अगर यहाँ रहना है तो शांति से रहना होगा, नहीं छोड़ के भाग जाओ। ये दो पहलू थे, आपको कैसे लगे कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाकर हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। बेनिफिट ये होगा कि जिस भी वक्त ऑनलाइन होंगे उसी वक्त आप लोग हमारी खबर देख पाएंगे। यूट्यूब पर खबर ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे नहीं इजाज़त।